नमस्कार दोस्तों वेलकम स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आरेस जिंक्षन पर मैं हूँ घंशाम शर्मा और एक बार फिर हाजिरू लेकर डेली करंट अफेर्स का बूस्टर तो पांच फरवरी 2021 आज का दिनांग है और शुरुआत करते हैं सब इंस्पेक्टर एक्जा जिसका नोटिफिकेशन निकल चुका है तो तैयारी में जुट जाएए दोस्तों इंतजार मत कीजिए और अभी से अपना रूटीन बना लीजिए अपना टाइम टेबल बना लीजिए और उसे के कोडिंग पढ़ना शुरू कर दीजिए चलिए तो पहले प्रिश्ली के शड्यूल्ड ट्राइब्स जो समुदाय है उसके सरवांगिन विकास के लिए एक बोड का गठन किया है माडा नाम से अब यह माडा नाम किस बोड का फुल फॉर्म है यह आपको भी मैं आगे बताऊंगा यह माडा दरसल जोदपूर संभाग के लिए स्थापित किया गया ह तो एक बोड है जो एक राज्य के एक विशेश संभाग पर फोकस करेगा तो यह संभाग है जोदपूर संभाग अब इसका नाम माडा क्यों बढ़ा क्योंकि यह है मारवाड छेत्रिये जनजाती विकास बोड ठीक है तो मारवाड रिजनल ट्राइबल डेवलप्मेंट बो बोड का मुख्याले जोदपूर में ही होगा और इसमें एक अध्यक्ष सदश्य सचिव तेरह पदेन सदश्य और समुदाय के छे प्रतिष्ठित लोग सम्मिलित होंगे जनजाती चेत्रिये विकास विभाग जो हमारा है वो इसका प्रशाशनिक विभाग होगा और इसके लिए प्रशाशनिक सायता उपलब्द कराएगा बोड का काम क्या होगा बोड जो जोदपूर संभाग के जितने भी जिले हैं उन जिलों के अनुसूचित जनजाती समुदाय के उत्थान और विकास के लिए एक परामर्ष दाता संस्था के रूप में काम करेगा परामर्ष इस योजनाओं का निर्मान कर TAD और अन्य विभागों को भी प्रस्तुती देगा ताकि उस छेत्र विशेष के जरुवत के इसाब से जिन जाती समुदायों के लिए रोजगार, सिक्षा और बहतर जीवन इस्थतियों की व्यवस्था की जा सके चलिए दूसरा प्रश्ण भी राजस्थान से जुड़ाया, जा राजस्थान के प्रश्ण ज्याद है, रास्ट्रे महिला आयूग इसकी इस्थापना का दिवस हाली में आयूजित किया और इस दोरान राजस्थान की आंगनबारी कारिकरता इश्रत बानों को सम्मानित किया, प्र पत्र और कोविट शिल्ड रास्ट्रे स्तर के समारों में दिया गया जब रास्ट्रे महिलायों का 29 इस्थापना दिवस मनाया गया तो सम्मान समारों में राजस्थान, मद्यप्रदेश, जहारकंड, मिजोरम और तेलंगाना की एक एक महिला आंगन बाड़ी कारिकरता जो बोलते हैं इदगाह कची बस्ती, इदगाह कची बस्ती में सेनटाइसेशन से लेकर के घर घर जाकर सर्वेक्षन करना, लोगों को मास्क इनेटरी और नैपकिन करना, राशन और भोजन के वित्रन करना, counterpart बाहर सेने वाले लोगों की जानकारी का संकलन करना, multi-C Вс आपने पर कारे किया और लोगों को मदद पहुचाई और इसी लिए इनका चेयन किया गया ताकि इन्हे सम्मानित किया जा सके और ये सम्मान इनको मिला जिसके साथ प्रोदेश भी गोरवन वित हुआ है चलिये निम्लिकित में से कोण एक दो हजार बीस में सबसे मुल्यवान भारति है celebrity रहे मुल्यवान से ताथ पर यह एक brand value जो होती है अर्थाथ किसी विक्तिक के साथ आप काम करें और वो आपको पूरा मुनाफ़ा कमा के दे या जिनके demand रहती है ऐसे में विराट कोली को सरवोचिस्तान पर रखा गया है तो यह report चारी की गई है एक company जिसका नाम है डफ एंड फैलप्स डफ एंड फैलप्स कमपनी जो की brand मुल्यांकन करती है ठीक है उसने assessment करके और first number पर रखा है एक बार फिर से लगातार चोथे साल विराट कोली को जो भारती क्रिकेट कप्तान है 23.77 करोड अमेरिकी डॉलर के brand value के साथ में इने 2020 का सबसे अधिक brand value वाला वेक्ती गोशित किया गया है लिस्ट में दूसरा नाम बॉलिवड एक्टर अक्षे कुमार का है और तेसरे स्थान पर रण वीर सिंग है इस लिस्ट में 5.11 करोड डॉलर के मुल्यांकन के साथ शारुक खान चोथे स्थान पर है जबकि दीपिका पादुकोन पांचवे और आलिया भट चटे स्थान पर है तो 2020 के लिए जो टॉप 10 है इनमें सारे फिल्म इंडिस्ट्री के केवल कोली को छोड़ कर कोली फर्स्ट बर हैं और वो फिल्म इंडिस्ट्री से ना हो करके स्पोर्ट सेक्टर से हैं और महिलाओं की बात करें तो दो महिलाएं हैं जिनमें आलिया भट और दीपिका पादुकोन सम्मे लेता है देश का पहला आरदर भूमी संग्रक्षन और प्रभंदन के इंदर किस इस्थान पर खोला गया है दोस्तों आप सभी जानते हैं दो फरवरी को हाली में हमने विश्व आरदर भूमी दिवस मनाया और इस दोरान हमने करेंट अफेर्स में बाद भी की थी तो इसी को देखते हुए आरदर भूमी को संग्रक्षन प्रदान करने उनके प्रभंदन के लिए चुकि देश में अब 42 से भी अधिक आरदर भूमी छेतर गोशित किये जा चुके हैं और इसी क्रम में चैन्नई में पहला आरदर भूमी संग्रक्षन और प्रभंदन केंद Center for Wetland Conservation and Management ये इसका नाम है इसे आपके परियावरन वन एवम जलवायू परिवर्तन मंत्राले Ministry of Environment, Forest and Climate Change उसके अधीन National Center for Sustainable Coastal Management का हिस्सा बनाया है तो तटिये छेत्रों में चुकि आरदर भूमिया काफी बड़ी मात्रा में हमारे पास इस्थित है ये समर्पित के अंदर क्या करेगा सबसे पहले तो ये देखेगा कि जो अनुसंधान की जरुरत है और जो ग्यान की कमी अभी हमारे पास में है आरदर भूमियों से संबन्दित उसको कैसे पुरा किया जाए उस समश्या को संबधित करेगा और जो आरदर भूमियों के संग्रक्षण और प्रभंधन के लिए दरश्टी कोन हमें चाहिए जो विजन हमें चाहिए उसको अपनाने में भी ये साहिता करेगा आरदर भूमियों के संग्रक्षण और प्रभंधन के इंदरे देश में आरदर भूमियों के संग्रेक्षन के लिए नीती निर्मार जो policy making होगी, प्रबंदन योजना, management कैसे करना है, उनको ले करके राज्य और रास्ट दोनों की ही सरकारों की साहिता करके, क्योंकि विशिष्टता चाहिए, आरदर भूमियों के बारे में वैसे तो committee काफी बनाई गयाती है, लेकिन एक विशिष्ट पैनल हो, जो की इन से related विशिषग्यों को धारण करें, वही इनके बारे में बता सकता है, अब इससे फायदा क्या होगा, इससे क्या होगा, बहुत से जो शोद करता हमारे यहां काम कर रहे हैं, परियावन एक्टिविस्ट जो काम कर रह हैं, उनके संग्रक्षन में ये केंदर काफी मददगार होगा, चेन नहीं में इसे स्तापित किया गया है, चलिए बात करते हैं एक युद्धाव्यास के बारे में, बारत और अमेरिका की बीच में एक युद्धाव्यास किया जा रहा है, जिसका नाम ही है Operation युद्धाव् अमेरिका ने 7-22 फरवरी तक विकानेर में ये अभ्यास करने के लिए जो है, आयोजिन किया है, ब्रिगेड लेवल का होगा, और दो सप्ता के अभ्यास में दोनों देशों के 250 से अधिक सैनिक इसमें भाग लेंगे, अभ्यास का 24 संस्क्रण है, इसके शुरुआत के बाद स आखिरी अभ्यास अमेरिका में हुआ था 2019, देखो ये बहुत important प्रशन है, मान के चलिए कि इस तरह के प्रशन जैसे अभी कानेर में हो गया, तो ये प्रशन आने की 99% संभावना है हो जाती है, ये अभ्यास 2020 में महामारी के कारण आयोजित नहीं हुआ था, तो महामारी की वज़े से कहीं पर भी इसका आयोजित नहीं किया और इसलिए इस साल इसको अब आयोजित किया जा रहा है, अभ्यास का मुख्यों देश आतंकवाद, विरोधी अभियान और दोनों दिशों के बीच युद्ध प्रक्रियाओं में प्रक्षिक्षन के लिए कोशल को बढ़ है हमारी अप्लिकेशन आरेस जंक्षन पर तो प्रियास हमारे छोटे हैं लेकिन लक्ष बड़े हैं कि ज्यादा से ज्यादा मात्रा में छात्रों को उत्कृष्ट मैटेरियल दिया जा सके तो सपोर्ट कीजिए हमें और शेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए यह मारे साथ वीडियो देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद